हाय गाइस, मैं amborish और इस वीडियो में हम बात करेंगे करंट अकाउंट के बारे में। अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, बिजनेस शुरू कर चुके हैं या बिजनेस शुरू करने वाले हैं, सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, तो किस जगह पे आप करंट अकाउंट खोल सकते हैं, क्या-क्या चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और कौन सा प्रेफरेबल बैंक है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होता है, इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरे विस्तार में। तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि <laughs> यहाँ पे बहुत सारे एक्सपीरियंसेस लोगों ने शेयर किया, आईसीआईसीआई बैंक, येस बैंक और इतने सारे बैंक है हमारे देश में, प्राइवेट है, गवर्नमेंट के बैंक है, इतने सारे बैंक से आप जैसे देख सकते हो बहुत सारे नेगेटिव पॉजिटिव सब मिक्स्ड रिव्यू आते हैं। तो यहाँ पे आपके लिए कौन सा सही है और क्या-क्या चीज़ आपको ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि बिना करंट अकाउंट के आप अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो फिर आप अगर अपने सेविंग्स अकाउंट से अगर ट्रांजैक्शन करते हैं, बिजनेस के लिए उसमें डीलिंग करते हैं, फ्रीक्वेंटली ट्रांजैक्शन हो रहा है, तो आपका अकाउंट जो है वो ब्लॉक हो सकता है। और स्पेसिफिकली बिजनेस के लिए जहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन होता है उसके लिए करंट अकाउंट बनाया जाता है। करंट अकाउंट आपके बिजनेस के नाम पे होता है। तो इस जगह पे अगर आप शुरू करना चाहते हैं, आप जब सोल प्रोप्राइटर है, आपके पास कोई लाइसेंस नहीं है, तब आप छोटा मोटा जो ट्रांजैक्शन हो रहा है या ट्रांजैक्शन बहुत कम हो रहा है तो वहाँ पे आप सेविंग्स अकाउंट से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर आपका वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन बहुत बढ़ जाता है, अमाउंट ऑफ ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो इस जगह पे आपको एक करंट अकाउंट बनाना ही पड़ेगा। ऐसा बहुत बार होता है, ये हो भी सकता है आपके साथ होने वाला है, या आपके साथ हो चुका है, या आपके साथ हो, हुआ है रिसेंटली। तो ऐसा होता है कि आप बैंक में जा रहे हो, बैंक में जाके आप अकाउंट खोलना चाहते हो या इन्फॉर्मेशन चाहते हो, वहाँ पे जो बैंक स्टाफ है वो आपके साथ अच्छे से डील नहीं करता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर इस तरीके का कोई अगर इशू होता है तो आपको तुरंत एक ईमेल या ट्विटर के माध्यम से बैंक के बैंक तक आपको पहुंचना चाहिए। जो एम्प्लॉय जिसने आपके साथ मिसबिहेव किया उसके बारे में उसका आईडी या उसका फ़ोटो या हो सके तो उसका वीडियो खींच के आप जो गव जो बैंक है उसको आप भेजें, ताकि उनको पता चले कि इस तरीके का मिसबिहेव मिसबिहेवियर हो रहा है अपने आपके कस्टमर के साथ, आप जो कस्टमर बन के जा रहे हैं आपके साथ ऐसा मिसबिहेव हो रहा है। तो इसलिए ये बहुत जानना ज़रूरी है। बहुत सारे आप देखोगे बहुत ही फेमस बैंक है, बहुत बड़े बैंक है, बहुत ही इंटरनेशनल रिनाउंड बैंक है, पर उसके जो ब्रांचेस होते हैं वहाँ पे जो स्टाफ जो है वो बहुत ही घटिया होते हैं और उनका बिहेवियर जो होता है कस्टमर की और बहुत ही घटिया होता है। तो यहाँ पे बैंक स्टाफ का जो लोकल बैंक है, जो ब्रांच है, उसका बिहेवियर बहुत मायने रखता है। अगर आप देख रहे हो कि घटिया स्टाफ है, घटिया बिहेवियर है, बहुत ही रूड बिहेवियर है, क्योंकि आप बैंक का जो आपके साथ डील कर रहे हो वो आप लोकल लेवल पे कर रहे हो, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो चलिए हम बात करते हैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में, कुछ ऐसे पॉइंटर्स के बारे में जो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा जब आप किसी बैंक में अकाउंट खोलने जा रहे हैं। किन चीज़ों के बारे में आपको ध्यान रखना पड़ेगा, किन पॉइंटर्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो सबसे पहला कारण है कि बैंक अकाउंट आप क्यों खोल रहे हो, मतलब कारण क्या है, क्या कारण है? आप बिजनेस आपने नया शुरू किया है या पार्टनरशिप को लेके आपने नया अकाउंट शुरू किया है, क्या आपने नया जीएसटी आपका नंबर मिला है, जीएसटी में रजिस्टर करने के लिए आपको एक बैंक अकाउंट चाहिए, वो आपने किया है, क्या कारण है, आप क्यों कर रहे हो, कोई तो कारण होगा। वो जानने के बाद आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका जो बिजनेस है वो क्या ऑफलाइन बिजनेस है, क्या वो ऑनलाइन बिजनेस है। जैसे बहुत सारे ई कॉमर्स का जो बिजनेस चलाते हैं उनका ऑनलाइन बिजनेस है, बहुत सारे जो ब्लॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, जिनका मीडिया प्रोडक्शन कंपनीज है, जो ऑनलाइन में सब कुछ सेल करते हैं, तो उनका जो बिजनेस है वो ऑनलाइन है। अगर आप कपड़ा बेचते हो, आपका दुकान है, तो वहाँ पे हो जाता है आपका ऑफलाइन बिजनेस। उसके बाद देखना पड़ेगा कि आपका कितना ट्रांजैक्शन होता है, कि महीने में आपका चार ट्रांजैक्शन होता है बड़ा बड़ा अमाउंट का, या हर दिन आपका चालीस ट्रांजैक्शन होता है, हर दिन आपका पचास ट्रांजैक्शन। अगर आप एग रोल बेचते हो तो हर दिन आप देखोगे आपका पाँच सौ, छः सौ, हज़ार आपका ट्रांजैक्शन हो सकता है। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि आपका कितना ट्रांजैक्शन होता है। और उसी के साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्या आपको ब्रांच जो होता है जिसमें आप अकाउंट खोलने वाले हो वहाँ पे बहुत ज़्यादा विजिट करना पड़ेगा या बिना विजिट के भी चल सकता है, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे बैंक्स हो गए हैं जहाँ पे आप ऑनलाइन में सब कुछ कर सकते हो। ऑनलाइन में अगर आपका चेक खत्म हो गया तो उसको अप्लाई कर सकते हो, ऑनलाइन बैंकिंग के ज़रिए आप काम कर सकते हैं, ऑनलाइन के ज़रिए आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं, पेमेंट उठा सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस आ चुके हैं, बहुत सारे बैंक्स का ऐसा ऑप्शन आ चुका है जो आप इस्तेमाल कर सकते हो। उस तरीके से आपका जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो किस तरीके से हो रहा है, कैश में हो रहा है, चेक में हो रहा है, अकाउंट ट्रांसफ़र में हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। अगर कैश में हो रहा है तो आपको बैंक बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको जाना पड़ेगा। अगर आपका चेक में हो रहा है तो चेक डालने के लिए किसी को बैंक में जाना होगा। अगर अकाउंट ट्रांसफ़र हो रहा है, ऑनलाइन के ज़रिए हो रहा है, तो वहाँ पे बैंक में जाना जाने का उतना ज़रूरत नहीं होता है। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके आपके बिजनेस के ऊपर डिपेंड करता है, आपके बिजनेस के नेचर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका रिक्वायरमेंट क्या है, किस तरीके का बैंक, किस तरीके का ब्रांच, किस तरीके की पॉलिसीज आपको मदद करेंगी। और उसके साथ साथ और एक चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, वो ये है कि मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट क्या है। क्योंकि बहुत सारे बैंक जो होते हैं, जैसे आईसीआईसीआई है उसका पच्चीस हज़ार है, एचडीएफसी का बीस हज़ार है, बहुत सारे बैंक्स का दस हज़ार है, किसी का पाँच हज़ार है। तो यहाँ पे क्योंकि आप स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, आपके पास उतना कैपिटल होता नहीं है, तो इस जगह पे आपको ये देखना पड़ेगा कि मिनिमम एवरेज बैलेंस होता है या क्वार्टरली बैलेंस होता है। यहाँ पे मिनिमम बैलेंस आपको कितना रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर <clears throat> मिनिमम बैलेंस के नीचे अगर आपका बैलेंस जो अगर चला जाता है तो वहाँ पे आपका जो बैंक है वो आपको नॉन मेंटेनेंस के लिए आपके अकाउंट से पैसा काट लेगा, पाँच सौ हज़ार रुपये काट सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपका जो कैपिटल है वो किस जगह पे नहीं अटकेगा, इस तरीके के बैंक में आपको अकाउंट खोलना पड़ेगा। उसी के साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि मेंटेनेंस फीस कितना है। मेंटेनेंस फीस का मतलब ये होता है कि जब आप किसी बैंक में आप अपना अकाउंट खोल रहे हो, वहाँ पे डेबिट कार्ड के लिए ईयरली चार्जेस होता है, चेकबुक के लिए ईयरली चार्जेस होता है, या पर लीफ के लिए अलग चार्जेस होता है। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा। और उसके साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो होता है वो कितना होगा, कि जब अगर अभी तो बहुत सारे फ्री हो गए, एन ई एफ टी फ्री हो गया, अगर आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो दस हज़ार, वहाँ पे आपका अगर दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये अगर ऐसा देना पड़े, तो अगर आप दिन में पचास बार अगर करते हो तो वहाँ पे पाँच सौ, छः सौ रुपये, सात सौ रुपये आपका ट्रांजैक्शन फीस में चला जाता है। तो इस जगह पे आपको ये चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा। उसी के साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्रेडिट फैसिलिटीज़ कैसी हैं। क्रेडिट फैसिलिटीज़ का मतलब ये होता है कि आपने किसी बैंक में अकाउंट खोला, वहाँ पे आप बिजनेस कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, उनको पता चल, उनको आप वो देखेंगे कि आपका ट्रांजैक्शन कैसा हो रहा है, आपका बैलेंस शीट कैसा है। तो इस जगह पे अगर आप सोच रहे हो कि शॉर्ट टर्म आपको एक लोन चाहिए, तो क्या बैंक आपको देगा, क्या ब्रांच मैनेजर आपको लोन देगा शॉर्ट टर्म के लिए? अगर आपको कुछ कैपिटल चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए, मे बी दो तीन महीना, एक साल के लिए, छः महीने के लिए, कोई अगर इक्विपमेंट खरीदना चाहते हो या किसी चीज़ को आप ऑर्डर करना चाहते हो, कोई ऑर्डर कंप्लीट होगा उसको, उसके लिए आपको थोड़ा सा पैसा चाहिए, थोड़ा सा कैपिटल चाहिए, तो क्या इसमें क्रेडिट फैसिलिटी है? अगर है तो वो किस तरीके से आपको बेनिफिट कर सकता है। उसी के साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा यहाँ पे एसएमई ब्रांचेस है या नहीं। एसएमई का मतलब होता है स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज। तो यहाँ पे एसएमई ब्रांचेस है या नहीं, अगर है तो किस तरीके से उसका आप फ़ायदा उठा सकते हो, क्योंकि एसएमई के लिए गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे अच्छे फैसिलिटीज़ उन्होंने शुरू किया है। आपको शॉर्ट टर्म लोन मिल जाएगा बहुत ही कम दर में, आपको मॉर्गेज फ्री लोन मिल जाएगा बहुत ही कम दर में। अभी तो रिसेंटली एसबीआई या बहुत सारे गवर्नमेंट ब्रांचेस बैंक्स जो है वो ढाई करोड़ तक लोन देते हैं बहुत ही आसानी से। तो इस जगह पे आपको ये देखना पड़ेगा। और उसी के साथ साथ नेक्स्ट पॉइंट जो है वो ये है कि ऑनलाइन बैंकिंग सर्विस कैसा है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने एक नए नए बैंक में अगर आपने अकाउंट खोला, वहाँ पे आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। जब आप ऑनलाइन पेमेंट करने जा रहे हो तो वहाँ पे पेमेंट गेटवे में अगर आपका जो बैंक है या बैंक जहाँ पे आपने अकाउंट खोला है उसका अगर ऑप्शन ही अगर नहीं आया तो आप पेमेंट नहीं कर सकते हो। तो इस जगह पे आपको ये देखना पड़ेगा कि ये जो ऑनलाइन बैंकिंग है, ये ऑनलाइन बैंकिंग हर एक जगह पे इसका एक्सेप्ट होता है या नहीं होता है। अगर होता है तो कहाँ कहाँ पे होता है, किस तरीके से हो रहा है, और इससे अगर नहीं होता है तो किस जगह पे नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका जो बिजनेस होता है, जहाँ पे ट्रांजैक्शन होता है, वहाँ पे ओवरलैप नहीं करना चाहिए। अगर ओवरलैप करता है तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है जो आप नहीं चाहते हो जब आप बिजनेस कर रहे हो। तो इस जगह पे थोड़ा सा आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा ताकि आप सही तरीके से इसको आगे लेके जा सकते हैं। उसी के साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की फैसिलिटी है या नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बैंक जो होते हैं वो डेबिट कार्ड देते हैं पर क्रेडिट कार्ड नहीं देते, क्योंकि उनके पास वो ऑप्शन नहीं होता है। अभी टिपिकली बहुत सारे सारे almost every bank has this credit card की फैसिलिटी होती है। अगर आपके बैंक में नहीं है तो आपको ये देखना पड़ेगा, अगर नहीं है तो क्या आपको ज़रूरत है, अगर ज़रूरत है तो उस बैंक में जाएं जहाँ पे ये अवेलेबल है। उसी के साथ साथ बहुत सारे बैंक जो होते हैं वो आप अगर पेट्रोल खरीदते हैं या कुछ शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पे वो कैशबैक देते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। कैशबैक देते हैं, आपके इंसेंटिव्स देखना पड़ेगा, इन टर्म्स इंसेंटिव आपको मिलेगा, फिर चार्जेस में कटौती होती है ten percent, five percent, two percent, three point five percent, बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस होते हैं जिसका फ़ायदा आपको लेना चाहिए। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होता है। ये एक जेनरिक मैं आपको लिस्ट बता रहा हूँ, पर ये बैंक टू बैंक डिपेंड करता है। बहुत सारे बैंक्स में थोड़ा कम लगता है, कहीं पे कुछ ज़्यादा लगता है। तो सबसे पहला चीज़ जो है वो पैन कार्ड है। आपका अगर खुद सोल प्रोप्राइटर है तो आपका खुद का पैन कार्ड आपको देना पड़ेगा। अगर आपका पार्टनरशिप है तो पार्टनरशिप का पैन कार्ड आपको देना पड़ेगा। उसी के साथ साथ ट्रेड लाइसेंस का एक जो डॉक्यूमेंट है उसका जेरोक्स आपको देना पड़ेगा, या आपका पार्टनरशिप डीड जो है वो आपको देना पड़ेगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन है एड्रेस प्रूफ। एड्रेस प्रूफ का मतलब जहाँ पे आपने रेंट पे लिया है, जो ऑफिस है वो रेंट पे है या आपका ओनरशिप है उसका एक एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा। एड्रेस प्रूफ में आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल हो जाता है, रेंट एग्रीमेंट हो जाता है, आईडी प्रूफ हो जाता है। तो इस जगह पे थोड़ा सा आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा। उसी के साथ साथ आपको ये भी थोड़ा देखना पड़ेगा कि नेक्स्ट जो चीज़ है जो आपको देना पड़ेगा, क्योंकि आप अकाउंट खोलने वाले हो तो वहाँ पे आपको मिनिमम बैलेंस ट्रांसफ़र करना पड़ेगा अकाउंट क्रिएशन के लिए, तो वहाँ पे आपको आइदर कैश देना पड़ेगा या टिपिकली चेक देना पड़ेगा दूसरे बैंक अकाउंट का, जहाँ से मनी जो है वो ट्रांसफ़र होके आपके अकाउंट में आएगा ताकि आप अकाउंट खोल सके। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से बैंक मैं प्रेफर करूँगा, क्योंकि ये बैंक्स मैंने यूज़ किया है पर्सनली और मेरा एक्सपीरियंस जो था वो अच्छा गया है। और ये मैं आपको आपको सजेस्ट करूँगा, ये पेड नहीं है, मुझे कोई पैसा वैसा कुछ नहीं मिलता है एंडोर्समेंट का, ऐसा कुछ नहीं, बट मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है मैं आपको शेयर करने वाला हूँ। वो ये सबसे पहला जो है वो स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर्स के लिए बहुत ही बढ़िया है, वो है बंधन बैंक। अगर आप बंधन बैंक में करंट अकाउंट खोलते हैं, बहुत जगह पे पेमेंट नहीं लेता, ऑनलाइन में थोड़ा सा दिक्कत होता है तो, तो वो थोड़ा आपको चेक करना पड़ेगा। और अभी क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी आ चुकी है, पर यहाँ पे उसका मिनिमम बैलेंस जो है वो फाइव थाउजेंड है, जो आप शुरू कर सकते हो, सबसे लोएस्ट है। इसके बाद आपका एस बी I का टेन थाउजेंड होता है, I C I C I, H D F C का पच्चीस हज़ार, बीस हज़ार ऐसा होता है। तो अगर आप शुरू करना चाहते हैं, पैसा उतना है नहीं, डालना नहीं चाहते, रोक के नहीं रखना चाहते हैं, तो बंधन बैंक में आप शुरू कर सकते हैं। और उसके बाद आता है S B I. S B I तो <laughs> यूनिवर्सली पूरा इंडिया में अगर कोई एक बैंक अगर आप चूज़ करना चाहते हो तो वो एस बी आई होना चाहिए आपके लिए, क्योंकि गवर्नमेंट बैंक है and it's a very old bank, very reliable bank. अगर थोड़ा सा स्लो हो सकता है but it is one of the reliable banks in India. उसके बाद आता है इंडसइंड। अगर आप एग्जिम में काम करते हैं, एग्जिम का मतलब होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, तो वहाँ पे इंडसइंड का सबसे बेस्ट अभी तक मेरा जो एक्सपीरियंस था, जब आप कुछ सामान लाना चाहते हो, विदेश में पैसा भेजना चाहते हो, क्योंकि इंडिया में जो दिक्कत होती है कि विदेश में पैसा भेजना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, तो इंडसइंड बैंक जो है उसका एक्सपे जो आपका चार्जेस होता है, ट्रांजैक्शन चार्जेस बहुत कम होता है कंपेयर टू अदर बैंक्स, और इसको आप सही तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और अपना जो बिजनेस है ग्रो कर सकते हैं। तो इसी तरीके से इस, इस वीडियो में हमने जाना कि किस तरीके से किस तरीके से आप करंट अकाउंट खोल सकते हैं, खोलना क्यों चाहिए और उसके फ़ायदे क्या हैं और किन किन चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान रखना पड़ेगा ताकि आप सही डिसीजन ले पाएँ और एक सही बैंक आप चुन पाएँ अपने बिजनेस के लिए, अपने स्टार्टअप के लिए।